इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे किसी भी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का स्क्वायर रूट करना। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। यह जो सीरीज आपका चल रहा है वह रेलवे एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो इस सीरीज़ के सभी वीडियोज़ को आप देखते रहिएगा, साथ ही साथ इसका जो पीडीएफ है उसको भी डाउनलोड करिएगा और पीडीएफ आपको मिलेगा Maths Vatika टेलीग्राम के ऊपर। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। जैसे देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास एक नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है और इसका स्क्वायर रूट निकालने में देखिए कितना समय हमें लगता है। हम चुनेंगे इसके करीब का एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर, तो सैंतालीस के करीब का एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर उनचास है, तो सैंतालीस में उनचास को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छियानवे, और इसमें हम भाग करेंगे उनचास के वर्गमूल के दोगुना से यानी कि चौदह से। तो चौदह से इसमें भाग कर लीजिए, चौदह से भाग करेंगे, चौदह छक्के चौरासी, यहाँ पे हो जाएगा बारह, पॉइंट देंगे उसके ऊपर एक जीरो, चौदह अठे एक सौ बारह, आठ बचेगा अस्सी, चौदह पंचे सत्तर, यानी सिक्स पॉइंट एट फाइव इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा। और इतना ही समय आपको भी लगेगा इस तरह के किसी भी क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, लेकिन इसके लिए आपको पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देखना होगा। आइए शुरुआत करते हैं और कॉन्सेप्ट को अच्छे से यहाँ पे हम लोग सीखते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारे पास वह है रूट अंडर सत्रह। अच्छा, एक चीज आप सबको अच्छे से पता होगा कि हम लोग परफेक्ट स्क्वायर नंबर किसको बोलते हैं और नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर किसको बोलते हैं। जिस संख्या का भी वर्गमूल आप निकाल पाते हैं वह कहलाता है परफेक्ट स्क्वायर नंबर, जिसका वर्गमूल आप नहीं निकाल पाते वह कहलाता है नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर। जैसे अगर हम आपसे कहें कि क्या 16 का वर्गमूल आप निकाल सकते हैं, आप बोलिएगा बिल्कुल निकाल सकते हैं। 16 का वर्गमूल कितना हो जाएगा चार, तो 16 होगा आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर। लेकिन 17 का आप वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं, अगर निकालना चाहिएगा भी तो यह आपका पॉइंट में आ जाएगा, तो यह क्या है आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर। एक और पहचान होता है कि जो नंबर किसी के स्क्वायर करने पर आता है उसको हम लोग परफेक्ट स्क्वायर नंबर बोलते हैं। सोलह किसके स्क्वायर करने पर आता है चार के, लेकिन सत्रह आपका किसी भी पूर्णांक के स्क्वायर करने पे नहीं आएगा, तो सत्रह आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर। छत्तीस क्या होगा, छत्तीस आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा, जबकि सैंतीस क्या होगा, सैंतीस आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। उनचालीस क्या होगा, उनचालीस आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। उनचास आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा क्योंकि उनचास सात के स्क्वायर करने पर आता है। अगर हम आपसे कहें कि पचास क्या होगा तो पचास आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। सैंतालीस क्या होगा, सैंतालीस आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। तो नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर को आप अच्छे तरीके से यहाँ पे पहचान गए होंगे। जिस संख्या को किसी नंबर के स्क्वायर करने पर लाया जा सके वह कहलाता है परफेक्ट स्क्वायर नंबर, और अगर कोई नंबर ऐसा नहीं है तो वही कहलाएगा आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर। तो आज के क्लास में हम लोग को यही सीखना है कि कोई भी जो नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है उसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे। देखिएगा ध्यान से पूरा कॉन्सेप्ट समझिएगा। हम क्या करेंगे, एक छोटा सा फॉर्मूला यहाँ पे यूज करेंगे, है ना। फॉर्मूला क्या होगा कि सबसे पहले हमें लिखना है x, उसके बाद इसमें जोड़ देना है y, यानी x प्लस वाई में हम भाग कर देंगे रूट वाई के दो गुना से। किसके दो गुना से? रूट वाई के दो गुना से, यानी दो गुना रूट वाई। यही हमारा क्या होगा? किसी भी नन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का सॉल्यूशन होगा, उसका स्क्वायर रूट होगा। क्या करना है? हमें लिखना है x प्लस वाई बट्टा दो गुने रूट वाई। अब आप बोलोगे सर यहाँ पे x किसको मानेंगे, y किसको मानेंगे? तो गौर से समझिएगा, जिस नंबर का आप वर्गमूल निकालने चले हैं ना, वह हो जाएगा हमारा x का मान, यानी हमें वर्गमूल किसका निकालना है? सत्रह का, तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा? सत्रह। और इसके करीब का ऐसा नंबर जो कि परफेक्ट स्क्वायर हो, जिसका वर्गमूल आप निकाल सकते हैं, तो सत्रह के करीब का ऐसा नंबर जिसका आप वर्गमूल निकाल सकते हैं वह सोलह है। इसको हम मान लेते हैं क्या? इसको हम मान लेते हैं y। समझ पा रहे हैं कैसे आपको इस फॉर्मूला को लगाना है? X किसको मानना है? जिस नंबर का आपको स्क्वायर रूट करना है। Y क्या होगा? Y एक ऐसा नंबर होगा जो इसके करीब का होगा और जिसका वर्गमूल हमें पता होगा, जिसका वर्गमूल हम निकाल सकते हैं। तो सत्रह के करीब का ऐसा नंबर सोलह है, वह सत्रह के आगे का भी हो सकता है, पीछे का भी हो सकता है। तो सत्रह के करीब का ऐसा नंबर सोलह है जिसका वर्गमूल हम सबको पता है, ठीक है। तो वह हो जाएगा आपका y का वैल्यू। अब हमें क्या करना है? X प्लस वाई करना है, तो सोलह में सत्रह जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा? सोलह में सत्रह जोड़ेंगे तो तैंतीस हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? हमें क्या करना है? X प्लस वाई यानी कि इस दोनों को जोड़ना है, सत्रह प्लस सोलह, तो सत्रह प्लस सोलह कितना होता है? तैंतीस। सोलह सोलह बत्तीस, एक ज्यादा है तो तैंतीस हो गया। और साथ ही साथ नीचे क्या लिखना है? रूट वाई गुना दो, यानी y के वर्गमूल का दो गुना। Y किसको माने हैं? जिसका वर्गमूल आप निकाल सकते हैं। हमेशा y वही होगा जिसका वर्गमूल आप निकाल सकते हैं। तो y के वर्गमूल का दो गुना, तो बताइए सोलह का वर्गमूल क्या होगा? चार, तो चार का दो गुना कितना हो जाएगा? आठ। बस इतना ही काम आपको करना होता है, है ना। यह तो आपका फॉर्मूला है, इसको अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपको सिर्फ इतना काम करना होता है और आपका आंसर आ जाता है। नीचे क्या लिखना है? Y के वर्गमूल का दो गुना, y का मान क्या है? सोलह, सोलह का वर्गमूल क्या होता है? चार, तो नीचे लिखना है चार का दो गुना। क्लियर? अब आप सोल्व करिए, तैतीस में आठ से भाग करिए, आठ चौके बत्तीस, आठ चौके बत्तीस कट जाएगा, क्या बचेगा अब? एक। अब एक बचा है तो एक में आठ से भाग लेगा नहीं तो पॉइंट देंगे तो उस एक के ऊपर जीरो हो जाएगा तो दस, आठ एक कम आठ हो जाएगा। फिर वहां पे आपका दो बचेगा, दो के ऊपर जीरो लेंगे बीस, आठ दूना सोलह यानी चार दशमलव एक दो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा। और जो इस तरह का क्वेश्चन आता है उसका आंसर दशमलव के दो अंकों तक ही हमें निकालना होता है। तो चार दशमलव एक दो इस क्वेश्चन का आपका क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा। हमें क्या करना है? तैंतीस में आठ से भाग करना है। तैंतीस में आठ से भाग करने में तो कोई दिक्कत नहीं होगा ना सर, आराम से भाग कर सकते हैं। आठ चौके बत्तीस, यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा अब? एक बचेगा। अब जैसे ही पॉइंट देंगे हर स्टेप में अब हम एक जीरो ले सकते हैं, है ना। तो आठ एक कम आठ हो जाएगा, हमारे पास क्या बचेगा? दो बचेगा, इस पे भी एक जीरो ले लेंगे, आठ दूना सोलह हो जाएगा। अभी हमारे पास क्या बच रहा है? चार बच रहा है। जरूरत होता तो आगे हम इसको बढ़ाते, लेकिन चूंकि इसका जो आंसर रहता है वह दशमलव के दो अंकों तक ही रहता है, तो हमारा आंसर आ चुका है, इसके आगे हमें नहीं जाना है। उम्मीद करते हैं कि यह कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में अच्छे तरह से सेट हो चुका होगा, लेकिन अभी बहुत सारा एग्जाम्पल देखेंगे और साथ में उन क्वेश्चंस को भी जो देखेंगे जो पीछे के एग्जाम में पूछा गया है, तो अभी आपको बने रहना है। आगे बढ़िए।
अगले क्वेश्चन में आइए, आप बताइए कि इस क्वेश्चन में चलिए x का मान तो आपका सैंतालीस हो जाएगा, सैंतालीस क्या होगा, x का मान होगा, और आपके दिमाग में आ चुका होगा कि y का मान क्या हो जाएगा आपका उनचास। इसके करीब का वैसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता है वही y का मान होता है ना, तो y का मान आपका हो जाएगा उनचास, x का मान आपका सैंतालीस, जिस नंबर का वर्गमूल निकालना होगा वह x का मान, और इसके करीब का वैसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता हो, जिसका वर्गमूल आप आसानी से निकाल सकते हैं, वही तो y का मान होगा। तो सैंतालीस के करीब का ऐसा नंबर क्या है, उनचास है। अब हमें क्या करना है, हमें x प्लस वाई कर लेना है, यानी कि सैंतालीस में उनचास को जोड़ना है। तो जोड़िए नौ और छः कितना, सात और नौ कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह के लिए लिखेंगे छः, चार चार आठ और एक नौ, छियानवे हो जाएगा। जब हम सैंतालीस में जोड़ेंगे कितना, जब हम सैंतालीस में जोड़ेंगे उनचास, आप बोलोगे सैंतालीस में उनचास क्यों जोड़ना है, हमने अभी आपको फॉर्मूला क्या बताया है, x प्लस वाई, तो x है सैंतालीस, y है उनचास, सैंतालीस में उनचास जोड़ेंगे छियानवे हो जाएगा। और नीचे में क्या लिखना है, y के वर्गमूल का दोगुना, तो y क्या है उनचास, उनचास का वर्गमूल सात, सात का दोगुना चौदह, y के वर्गमूल का दोगुना हमेशा नीचे में लिखना है। अब आप इसको सोल्व करिए, आंसर आ जाएगा चौदह छक्के चौरासी हो जाएगा। क्या बचेगा हमारे पास, बारह, बारह बचा है, बारह में चौदह से भाग नहीं लगेगा, पॉइंट देंगे उसके ऊपर एक जीरो, एक सौ बीस, चौदह अठे एक सौ बारह। अब क्या बचेगा हमारे पास, एक सौ बारह, आठ बचेगा, अस्सी चौदह पंचे सत्तर, यानी छः दशमलव आठ पाँच आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा, सिक्स पॉइंट एट फाइव, विकल्प दो जो है वो आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। एक्स में हम वाई को जोड़े और नीचे में वाई के वर्गमूल का हमें क्या लिख देना है, दो गुना। आइए तीसरे क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ देखिए रूट सैंतीस है। अब आप कह सकते हैं कि सर हमारा जो x का वैल्यू होगा वह तो हो जाएगा सैंतीस, तो x हमारा हो गया सैंतीस, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। Y का मान बताइए क्या होगा, इसके करीब का वैसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता है। सर इसके करीब का ऐसा नंबर तो छत्तीस है जिसका वर्गमूल हमें पता है। अब क्या करेंगे हम, x प्लस वाई करेंगे, तो छत्तीस में सैंतीस जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तिहत्तर हो जाएगा। भाई इसमें क्या दिक्कत है, छत्तीस में सैंतीस ही तो जोड़ना है। और नीचे में क्या लिखना है, y के वर्गमूल का दो गुना, तो छत्तीस का वर्गमूल छः, छः का दो गुना बारह। भाई इसका वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, तो हम इसके वर्गमूल का दोगुना लिखेंगे। छत्तीस के वर्गमूल का दोगुना, तो छत्तीस का वर्गमूल छः, छः का दोगुना बारह, बारह से भाग कर लीजिए, आंसर आपका आ जाएगा बारह छक्के बहत्तर, एक बचेगा, पॉइंट डालेंगे उसके एक, उस एक के ऊपर जीरो आएगा, लेकिन जीरो आने पर भी बारह से भाग नहीं लगेगा, तो यहाँ जीरो डालेंगे तो एक और जीरो आएगा, बारह अट्ठे छियानवे, यानी कि six point zero eight, six point zero eight विकल्प चार आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। भाई तिहत्तर में भाग करना है कितना से, बारह से।
बारह से भाग करिए, बारह छक्के बहत्तर हो जाएगा, क्या बचेगा आपके पास? एक पॉइंट दीजिएगा तो एक ज़ीरो आएगा हर स्टेप में। अब बारह से फिर भी भाग नहीं लग रहा है तो यहाँ पे एक ज़ीरो लेकर के तब यहाँ एक ज़ीरो लेना होता है तो बारह अठे कितना हो जाएगा? छियानवे हो जाएगा। बारह अठे छियानवे, अब क्या बचा? चार। दशमलव के दो अंक तक ही हमें अपना आंसर चाहिए तो इसके आगे हम लोग नहीं बढ़ेंगे, यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। एक क्वेश्चन बिल्कुल ऐसा ही और देखते हैं, फिर डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस पे हम लोग आएँगे। हमने आपको फॉर्मूला क्या बताया है, एक बार फिर से याद आपको दिला दे, x प्लस वाई और नीचे में क्या रहेगा, दो गुना root y, x plus y और साथ में नीचे में क्या रहेगा, दो गुना रूट वाई। इस फॉर्मूला को आप बस ध्यान में रखिएगा। अब आइए इसको सोल्व करते हैं। आप बताइए कि यह तो हमारा x का मान हो जाएगा, y का मान क्या होगा, इसके करीब का वैसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता हो। सर इसके करीब का वैसा नंबर तो आपका चौंसठ ही है, चौंसठ का वर्गमूल हमें पता होता है, चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है, आठ होता है। अब हमें क्या करना है, इस दोनों को जोड़ना है, तो इकसठ में चौंसठ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस। इकसठ प्लस चौंसठ एक सौ पच्चीस, देखिए चार और एक पाँच, छः और छः बारह। अब क्या करेंगे, नीचे में y के वर्गमूल के दो गुना से भाग, तो y का मान चौंसठ है, चौंसठ का वर्गमूल आठ, आठ का दो गुना कितना, सोलह, सोलह से भाग करिए आंसर आ जाएगा। सोलह सते एक सौ बारह, क्या बचेगा हमारे पास, तेरह। सोलह सते एक सौ बारह, तेरह अभी बचेगा हमारे पास, पॉइंट देंगे उस तेरह के ऊपर जीरो, एक सौ तीस। सोलह सते एक सौ बारह, सोलह से अठे एक सौ अट्ठाईस, अब हमारे पास क्या बचेगा, दो बचेगा। अब हमारे पास दो बचेगा, जीरो, बीस हो जाएगा, सोलह एकम सोलह यानी seven point eight one, seven point eight one यानी कि विकल्प तीन जो है वो आपका यहाँ पे आंसर बनता हुआ दिख रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि यह फॉर्मूला आपके दिमाग में अच्छे तरीके से सेट हो चुका होगा। इस तरह से खुद भी आप नंबर लिख लिख के और उसका वर्गमूल निकाल करके देख सकते हैं। अब हम लोग क्वेश्चन का पैटर्न यहाँ पे चेंज करते हैं। देखिएगा सवाल क्या पूछा गया था, क्या इसी कॉन्सेप्ट से हम लोग इस क्वेश्चन को भी सोल्व कर सकते हैं? बिल्कुल सोल्व कर सकते हैं। यह भी हमारा क्या है, यह भी हमारा नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। आइए यहाँ जो आप डाटा देख रहे हैं ना, इसको हम लिख सकते हैं रूट अंडर अस्सी, ठीक है, क्या लिख सकते हैं, रूट अंडर अस्सी और नीचे में लिख सकते हैं दस। इतना आपका इसके बदले में लिखा जा सकता है। आप बोलोगे इसके बदले में इतना कैसे लिख दिए? सबसे पहले समझिए कि इसके बदले में हम क्या लिख सकते हैं, इतना लिख सकते हैं। और जब तक आप इस तरीके से इसको नहीं लिखिएगा आप इसका आंसर नहीं निकाल पाइएगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको ऐसे लिखेंगे। अब ऐसे क्यों लिखे हैं, देखिए यही है ना आपका वैल्यू जीरो पॉइंट एट, तो हम जीरो पॉइंट एट ऐसा करते हैं, अगर हम पॉइंट हटा देते हैं तो नीचे में क्या होगा, नीचे में एक जीरो आ जाएगा। रूट है तो रूट को तो आप रहने ही दीजिए, क्लियर।
अभी हम क्या किए हैं, पॉइंट हटाए हैं। तो भाई पॉइंट हटाए हैं तो नीचे में क्या हो जाएगा, नीचे में एक जीरो यानी कि दस आ जाएगा। जीरो पॉइंट एट के लिए आठ बट्टा दस लिख सकते हैं, रूट है तो इसके ऊपर रूट लगा दीजिए। अब एक छोटा सा काम और करिए, ऊपर भी दस से गुना कर लीजिए, नीचे भी दस से गुना कर लीजिए। ऊपर नीचे समान अंक से गुना करने पर मान में तो कोई अंतर नहीं आता है, तो हम ऐसा कर सकते हैं ना। तो ऊपर भी दस से गुना, नीचे भी दस से गुना। अब जब ऐसा आप किए हैं, देखिए इसके मान में और इस मान में कोई अंतर नहीं है, यह कट कटा के वापस से इतना आ जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, आठ में दस से भाग करेंगे जीरो पॉइंट एट आ जाएगा। अब हमें क्या बेनिफिट मिला, तो देखिए रूट ऊपर वाले के ऊपर भी है और नीचे वाले के ऊपर भी है, तो यह रूट दोनों के ऊपर रहेगा। तो जब हम 80 का रूट करेंगे तो रूट अंडर 80 हो जाएगा, और जब हम 100 का रूट करेंगे तो रूट से बाहर आ जाएगा कितना, 10। तो देखिए रूट अस्सी बट्टा दस आ गया। तो रूट अंडर 0.8 के लिए डायरेक्ट हम लिखेंगे रूट अस्सी बट्टा दस। अच्छा रूट अंडर अगर हम आपसे कहें कि भाई हमारे पास एक वैल्यू है रूट अंडर 0.7, क्या लिखोगे आप इसके लिए? आप बोलोगे कि सर हम इसके लिए लिखेंगे रूट अंडर सत्तर बट्टा कितना, रूट अंडर सत्तर बट्टा दस। रूट अंडर जीरो पॉइंट नाइन के लिए क्या लिखिएगा sir, root under zero point nine के लिए लिखेंगे रूट नब्बे बट्टा दस। रूट अंडर जीरो पॉइंट सिक्स के लिए क्या लिखिएगा, रूट साठ बट्टा दस। इतना बात सब लोगों का क्लियर हो चुका है सर, हो चुका है। अब आगे, अब हमें क्या करना पड़ेगा कि सिर्फ इस 80 का वर्गमूल निकालना है और उसमें 10 से भाग करना है। और 10 से भाग करना तो बहुत आसान है। जैसे मान लीजिए कि 6.943 है, इसमें कितना से भाग करना है, 10 से भाग करना है। तो 10 से भाग करने का मतलब है कि दशमलव को एक स्थान और आगे कर लीजिए। अभी तीन अंक के बाद है, अब इसको चार अंक के बाद कर लीजिए, यानी 0.6943 यही आपका आंसर हो जाएगा। यानी 10 से भाग करने का मतलब है कि दशमलव अगर दो स्थान बाद है तो तीन स्थान बाद हो जाएगा, तीन स्थान बाद है तो चार स्थान बाद हो जाएगा, चार स्थान बाद है तो पांच स्थान बाद हो जाएगा, एक स्थान बाद है तो दो स्थान बाद हो जाएगा। तो 10 से भाग करना तो बहुत ही आसान है। जब भी 10 से भाग करना होगा तो क्या करना है, दशमलव को एक स्थान आगे शिफ्ट कर देना है। मतलब हमें केवल और केवल इसमें क्या करना है, जब भी ऐसा क्वेश्चन दिखे तो हमारा सिर्फ एक काम होगा कि हमें 80 का वर्गमूल निकालना है। 80 का वर्गमूल निकल गया, दशमलव को एक स्थान आगे हम शिफ्ट करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। क्या 80 आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर है? नहीं है। 80 आपका नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, तो 80 हो जाएगा आपका उसी थ्योरी से x का मान। इसके करीब का ऐसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता है, सर यह इक्यासी है तो यह y का मान हो जाएगा। अब 80 प्लस इक्यासी करिए कितना हो जाएगा, 161, और नीचे में रहेगा y के वर्गमूल का दो गुना, तो इक्यासी का वर्गमूल नौ, नौ दूना कितना होगा अट्ठारह। जिस थ्योरी से आप अभी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का वर्गमूल निकाल रहे थे उसी से हम लोग 80 का वर्गमूल निकाल लेंगे। 80 एक नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, तो नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का वर्गमूल निकालना होता है तो इसको एक्स मानते हैं, जिसका वर्गमूल हमें चाहिए उसको एक्स मानेंगे, जिसका स्क्वायर रूट हमें चाहिए उसको एक्स मानेंगे, और इसके करीब का ऐसा नंबर जिसका स्क्वायर रूट हमें पता होगा उसको हम वाई मानेंगे, तो वाई क्या हो जाएगा इक्यासी। अब एक्स प्लस वाई तो अस्सी प्लस इक्यासी एक सौ इकसठ, साथ में वाई के वर्गमूल का दो गुना, तो इक्यासी का वर्गमूल नौ, नौ का दो गुना अट्ठारह, अट्ठारह से भाग करिए इसमें।
अट्ठारह अठे कितना हो जाएगा? एक सौ चौवालीस हो जाएगा। एक सौ चौवालीस, अट्ठारह से इसमें भाग करिएगा तो क्या बचेगा? सत्तर। अट्ठारह नमा एक सौ बासठ, सत्तर यहाँ पे अट्ठारह से भाग करिएगा, अठारह अठे एक सौ चौवालीस, हमारे पास क्या बचेगा? सत्रह। पॉइंट दिए हैं, सत्रह के ऊपर ज़ीरो, एक सौ सत्तर, अठारह नमा एक सौ बासठ, अभी हमारे पास आठ है तो अस्सी। अट्ठारह पंचे नब्बे होता है तो अट्ठारह चौके बहत्तर यानी एट पॉइंट नाइन फोर। ये एट पॉइंट नाइन फोर किसका मान आया? रूट अस्सी का। तो देखिए एट पॉइंट नाइन फोर यह आपका अस्सी का मान आ गया और जब तक इसमें दस से भाग नहीं करेंगे तब तक इसका मान नहीं निकलेगा। तो दस से भाग कर लीजिए। दस से भाग करने का मतलब है दशमलव अभी दो स्थान बाद है, यह तीन स्थान बाद हो जाएगा यानी zero point eight nine four. तो zero point eight nine four ही आपके क्वेश्चन का आंसर, zero point eight nine four यानी कि विकल्प तीन। और जो क्वेश्चन आपका पॉइंट में दिया जाएगा ना, उसका जो आंसर होगा उसमें दशमलव के तीन अंकों तक होगा। जो सीधे क्वेश्चन रहेगा उसमें दशमलव के दो अंकों तक, जो पीछे क्वेश्चन आप देख रहे थे उसका जो ऑप्शंस होगा उसमें दशमलव के दो दो अंकों तक मान निकालना होगा और पॉइंट वाले में दशमलव के तीन अंकों तक। तो हम यहाँ पे क्या किए, कुछ नहीं किए हैं, अस्सी का वर्गमूल निकाले हैं, दशमलव को एक स्थान आगे शिफ्ट किए हैं। अस्सी का वर्गमूल उसी थ्योरी से, अस्सी में इक्यासी ज़ीरो एक जोड़े एक सौ इकसठ आ गया, एक सौ इकसठ में हम लोग इक्यासी के वर्गमूल के दो गुना से यानी अठारह से भाग किए, एट पॉइंट नाइन फोर आया। एट पॉइंट नाइन फोर आने का मतलब है कि अब दस से भाग करिए तभी तो आपका इसका मान आ जाएगा, तो दशमलव एक स्थान आगे शिफ्ट कर लीजिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में आइए। अब बताइए इसमें हमें क्या करना होगा? सर इस क्वेश्चन में हमें कुछ नहीं करना है, सत्तर का हम वर्गमूल निकालेंगे और दशमलव को एक स्थान आगे शिफ्ट कर देंगे, बस इससे ज्यादा हमें कोई काम नहीं करना है। सत्तर का वर्गमूल निकालिए, दशमलव एक स्थान आगे शिफ्ट करिए। तो आप बताइए कि सत्तर तो हमारा एक्स का मान हो जाएगा, क्योंकि सत्तर का वर्गमूल हमें चाहिए होगा यहाँ पे, और इसके करीब का ऐसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता हो, सो ऐसा नंबर तो चौंसठ है, तो यह हमारा y का मान हो जाएगा। अब निकालिए वर्गमूल x प्लस वाई, तो सत्तर में चौंसठ जोड़ेंगे चार, सात छः तेरह, एक सौ चौंतीस हो जाएगा x प्लस वाई। नीचे में y के वर्गमूल का दो गुना, तो चौंसठ का वर्गमूल आठ, आठ का दो गुना सोलह, सोलह अठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह से भाग करिए, सोलह अठे एक सौ अट्ठाईस क्या बचेगा, छः बचेगा। पॉइंट दिए उस छः के ऊपर जीरो, साठ, सोलह तिया अड़तालीस, अभी हमारे पास क्या बचेगा, बारह, एक सौ बीस, सोलह सते एक सौ बारह, आठ दशमलव तीन सात, आठ दशमलव तीन सात किसका मान आया, यह आया आपका root under zero point seven zero का इसका मान आया। और इसमें कितना से भाग करेंगे, दस से भाग करेंगे, ठीक है। तो हमारा आंसर देख लीजिए, यहाँ देख के पता चल रहा है eight point three seven, eight point three seven है, तो हमारा आंसर होगा zero point eight three seven. तो zero point eight three seven वाला एकमात्र ऑप्शन है विकल्प एक, तो विकल्प एक हमारा आंसर होगा। देखिए इसका वर्गमूल कितना आया, 8.37 आया, और इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, 10 से भाग, 10 से भाग करने का मतलब दशमलव एक स्थान आगे, अभी दो स्थान के बाद है, अब तीन स्थान के बाद तो zero point eight three seven तो एट थ्री सेवन किसी ऑप्शन में है? नहीं है। करीब कौन सा है? एट थ्री सिक्स है। देखिए बाकी सब बहुत दूर है तो एट थ्री सिक्स वाला ही हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन में करीब वाला आंसर हम लोग चुनते हैं, ठीक है? तो किए क्या अल्टीमेटली? भाई इसके बदले इतना लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? अभी हम बताए थे, फिर से बता देते हैं। देखिए पॉइंट हटाएँगे सात हो जाएगा, सात बट्टा दस होगा। पॉइंट हटाएँगे तो क्या होगा? सात बट्टा दस होगा ना, तो हम इसके लिए इतना लिख सकते हैं। अब ऊपर भी दस से गुना, नीचे भी दस से गुना, तो मान में तो कोई अंतर नहीं। अब ऊपर वाला का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट सत्तर हो जाएगा और सौ का वर्गमूल निकल जाएगा तो दस हो जाएगा। तो रूट सत्तर बट्टा दस, इसका मान निकालना है, मतलब कि सत्तर का वर्गमूल करिए और दस से भाग करिए। तो सत्तर का वर्गमूल हम लोग नॉन परफेक्ट स्क्वायर रूट वाले ट्रिक से निकाल लिए और दस से भाग करने का मतलब एक अंक के बाद दशमलव हम लोग शिफ्ट कर लिए। एग्जाम में क्वेश्चन करना होगा तो क्या करेंगे, हम सीधे सत्तर का वर्गमूल निकालेंगे और दशमलव को एक स्थान आगे शिफ्ट कर देंगे, बस और कुछ नहीं करना है। अगले सवाल में आइए, इसमें हम लोग क्या करेंगे सर, इसमें हम लोग साठ का वर्गमूल निकालेंगे और दशमलव को एक स्थान आगे शिफ्ट कर देंगे। तो साठ का वर्गमूल कैसे निकालेंगे, साठ में इसके आगे का नंबर जोड़िए। सर यह हमारा क्या है, साठ है ना, हम क्या लिख सकते हैं इसके लिए, रूट अंडर साठ बट्टा दस ऐसा लिख सकते हैं ना। तो हमें साठ का वर्गमूल चाहिए, तो x का मान तो आपका साठ हो जाएगा और इसके करीब का ऐसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता है तो वह चौंसठ, तो y का मान चौंसठ हो जाएगा। तो x प्लस वाई साठ प्लस चौंसठ कितना हो जाएगा, एक सौ चौबीस, और नीचे में y के वर्गमूल का दो गुना यानी कितना हो जाएगा सोलह। भाई चौंसठ का वर्गमूल आठ, आठ का दो गुना सोलह, सोलह से भाग करिए, सोलह सते एक सौ बारह क्या बचेगा, बारह बचेगा। बारह में सोलह से भाग नहीं लगेगा तो पॉइंट दे दिए एक सौ बीस। फिर से देख लीजिए, सोलह सते एक सौ बारह, आठ बचेगा, सोलह पंचे अस्सी, सात दशमलव सात पाँच। तो सात दशमलव सात पाँच किसका मान आया, रूट साठ का, और हमें इसमें बस दस से भाग करना है, यानी दशमलव एक स्थान आगे शिफ्ट कर दीजिए। दो अंक के बाद है, अब तीन अंक के बाद, तो zero point seven seven five हमारा आंसर यही होगा, zero point seven seven five. तो सेवन सेवन देखिए कहाँ पे है, सेवन सेवन यहाँ पे है, तो विकल्प चार हमारा आंसर होगा। सेवन सेवन फोर है, देखिए इसके बिल्कुल करीब है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, zero point seven seven five, यानी कि विकल्प चार इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िए, अगले क्वेश्चन में आइए। सभी पूछे गए क्वेश्चन है। यहाँ हम लोग क्या करेंगे, पचास का वर्गमूल निकालेंगे और दशमलव एक स्थान आगे शिफ्ट कर देंगे। तो आप बताइए पचास के करीब का नंबर कौन सा है जिसका वर्गमूल हमें पता है उनचास, तो पचास में उनचास जोड़ेंगे निन्यानवे हो जाएगा, हो जाएगा। और नीचे में इसके वर्गमूल के दो गुना से भाग। क्लियर हो रहा है ना? भाई हम इसके लिए क्या लिख सकते हैं, हम इसके लिए लिख सकते हैं रूट अंडर पचास बट्टा दस, लिखा जा सकता है ना, रूट पचास बट्टा दस।
अब पचास का वर्गमूल निकालना है तो पचास का वर्गमूल निकालना है तो एक्स का मान पचास हो जाएगा और इसके करीब का ऐसा नंबर जिसका मान आपको पता है वो जिसका वर्गमूल आपको पता है वह वाई का मान तो वाई का मान उनचास हो जाएगा। एक्स प्लस वाई करिए, पचास में उनचास जोड़ेंगे निन्यानवे और वाई के वर्गमूल के दो गुना यानी उनचास का वर्गमूल सात सात का दो गुना चौदह से हमें भाग करना है। चौदह सते कितना हो जाएगा? अंठानवे, एक बचेगा, पॉइंट डालेंगे उस एक के ऊपर ज़ीरो। अब ज़ीरो आएगा एक के ऊपर ज़ीरो तो दस ही होगा, दस में चौदह से भाग नहीं लेगा तो एक ज़ीरो और डाले, सौ हो गया, चौदह सते अंठानवे, सेवन पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो सेवन पॉइंट ज़ीरो सेवन किसका मान आया? सेवन पॉइंट ज़ीरो सेवन मान आ गया रूट पचास का, दस से भाग करेंगे, वह आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव का मान होगा। दस से भाग करने का मतलब दशमलव एक स्थान और आगे आ जाएगा, यानी zero point seven zero seven, यही आपका क्या होगा? यही आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, है ना। निन्यानवे में चौदह से भाग करना है, क्या भाग करने में कोई दिक्कत होगा? सर कोई दिक्कत नहीं होगा, चौदह से भाग करना है, चौदह सत्य अंठानवे हो जाएगा, हमारे पास एक बचेगा। पॉइंट देने का मतलब हर स्टेप में एक जीरो ले सकते हैं, तो एक जीरो लेने पर भी चौदह से भाग नहीं लगा तो यहाँ एक जीरो और देना पड़ेगा, तभी तो डबल जीरो यहाँ ले सकते हैं। अब चौदह सते कितना हो गया? अंठानवे। चलिए चौदह सते अंठानवे, आगे हमें नहीं जाना है, सात दशमलव जीरो सात इसका मान आया, दशमलव हमें एक स्थान आगे शिफ्ट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे पॉइंट पहले से ही लगा हुआ है। ठीक है, चलिए क्लियर हुआ है। अब अगले क्वेश्चन में आइए, देखिए 0.9, अब इसका आंसर आप इसको मत चुन लीजिएगा, 0.3 मत चुन लीजिएगा। 0.3 इसका आंसर कब होता है? जब 0.09 दशमलव दो अंक के बाद होता ना, तब इसका जो वर्गमूल होता वह 0.3 होता। तो इसमें आप कंफ्यूज मत करिएगा, इसका आंसर जो आएगा वह इतना आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका 0.9 है जो इसको नॉन परफेक्ट बना रहा है। अब इसको कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं रूट अंडर नब्बे बट्टा दस। क्या लिखेंगे हम? रूट अंडर नब्बे बट्टा दस लिखेंगे। देखिए इसका आंसर 0.9 का आंसर आपका 0.3 नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। इसका आंसर यह मत चुन लीजिएगा। आंसर यह कब होता? जब इसके स्क्वायर करने पर इतना आता, तो आप इसका स्क्वायर करके देख लीजिए, इतना नहीं आएगा। पॉइंट थ्री का स्क्वायर करिएगा, पॉइंट ज़ीरो नाइन आएगा आपका, पॉइंट नाइन नहीं आएगा। क्लियर? तो इसको भी हम उसी फॉर्म में कन्वर्ट किए तो नब्बे बटा दस लिख सकते हैं। अब नब्बे का वर्गमूल निकालिए, भाई जिसका वर्गमूल निकालना होता है वह एक्स का मान, तो एक्स का मान आपका कितना हो गया? नब्बे हो गया। इसके करीब का वैसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता है, ऐसा नंबर इक्यासी है, तो वाई का मान इक्यासी हो गया। अब हम लोग करते हैं एक्स प्लस वाई, तो नब्बे में इक्यासी जोड़िए, कितना हो जाएगा? एक और नौ आठ सत्रह, एक सौ इकहत्तर, जब हम इन दोनों वैल्यू को आपस में जोड़ेंगे और इसमें हम लोग भाग करते हैं वाई के वर्गमूल के दो गुना से, तो इक्यासी का वर्गमूल नौ, नौ का दो गुना अट्ठारह, अट्ठारह से भाग कर लीजिए, अट्ठारह नमा एक सौ बासठ, क्या बचेगा? नौ बचेगा। पॉइंट देंगे उस नौ के ऊपर जीरो, नब्बे अट्ठारह पंचे नब्बे यानी कि नाइन पॉइंट फाइव। दशमलव के बाद हमें तीन अंक चाहिए तो बाद में एक जीरो हम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इसका वैल्यू आपका आ गया कितना? नाइन पॉइंट फाइव ज़ीरो। दशमलव के बाद जितनी मर्जी जीरो दे लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब इसमें हमें क्या करना है? दस से भाग करना है, तो दस से भाग कर लीजिए। दस से भाग करने का मतलब है दशमलव एक स्थान आगे आ जाएगा।
यानी zero point nine five zero यह आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्या आंसर होगा? Zero point nine five zero. तो नाइन फाइव ज़ीरो करीब का आंसर चुनिए, nine four eight nine five zero के करीब का है तो हमारा यही आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का वर्गमूल निकाल सकते हैं। तरीका हमने आपको क्या बताया कि जिस नंबर का वर्गमूल निकालना होगा उसको x मान लेना है, उसके करीब का ऐसा नंबर जिसका वर्गमूल आपको पता है उसको y मान लीजिएगा, फिर x में y को जोड़ेंगे और इसमें भाग करेंगे y के वर्गमूल के दो गुने से, और इस तरीके से आप किसी भी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का वर्गमूल निकाल सकते हैं। और नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर का वर्गमूल निकालने के लिए जब भी पूछा जाता है तो छोटा छोटा नंबर रहता है, जब बड़ा नंबर दिया जाता है तो वहाँ पे आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स होते हैं या परफेक्ट क्यूब नंबर होते हैं। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो में इतना ही। इस सीरीज में लगातार आप बने रहिएगा, पीडीएफ डाउनलोड करते रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। थैंक यू, जय हिंद।